Hello dear friends, Ground Teach study platform में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दें। साथ ही आप हमें यदि फॉलो करना चाहते हैं तो फॉलो लिंक यहाँ पे आपको यूट्यूब में दिख रहा है, टेलीग्राम चैनल दिख रहा है जहाँ से आप पीडीएफ को भी लोड कर पाएंगे इस प्रैक्टिस सेट के पीडीएफ। साथ ही इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे कोई भी डाउट हो तो आप अपना क्वेश्चन वहाँ पूछ सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो की बात करें कि हम इस वीडियो में क्या बात करने वाले हैं, तो देखिए अब पेडागोजी का प्रैक्टिस सेट थ्री होने वाला है। यदि आपने इससे पहले practice set one and practice set two नहीं देखे हैं या अभी तक प्रैक्टिस नहीं लगाए हैं तो वह टेलीग्राम चैनल में जाकर के आप पीडीएफ लोड कर सकते हैं और साथ ही आप प्लेलिस्ट में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के उस वीडियो की लिंक भी प्राप्त कर पाएंगे जहां से आपको आंसर शीट भी मिल जाएगा। साथ ही ये किस एग्जाम के लिए मुख्यतः है तो आप देखेंगे सी टेट है, C G TET, U P TET या अदर कोई भी टेट हो, ठीक है। साथ ही शिक्षक भर्ती, K V S, Navodaya, D triple S B या और भी ऐसी कोई भी भर्तियां हों जिनमें भी पेडागोजी से बाल विकास से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, उन सभी के लिए यह महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए हम अपने क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है आपके सामने। आप यहाँ पे देख पाएंगे पहला क्वेश्चन आपके सामने निकल करके आता है ये ये पहला क्वेश्चन। हाँ, देखेंगे पहला क्वेश्चन क्या है कि यहाँ पे कथन और तर्क वाला क्वेश्चन दिया हुआ है फर्स्ट में कि कथन ए है, कक्षाओं में लड़के गणित व विज्ञान में लड़कियों से कहीं बेहतर हैं, प्रदर्शन करने की क्षमता रखते हैं। किसी कक्षा में जो लड़के हैं वह लड़कियों से बेहतर प्रदर्शन करने की क्षमता रखते हैं। और इसका तर्क क्या दिया गया है कि ऐसा क्यों है, क्योंकि लड़की लड़कों में लड़कियों की अपेक्षा गणितीय तर्क वैज्ञानिक क्षमताएं सहज रूप से मौजूद होती हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए आप यहाँ पे देखेंगे क्या है, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या कर रहा है, बिल्कुल सही व्याख्या नहीं कर रहा है कि लड़कियां दिमागी रूप से उनसे सहज नहीं होती हैं या कमज़ोर होती हैं, ऐसा यह बोला जा रहा है, तो यह तो गलत हो जाएगा ऑप्शन आपका। यहीं बी की बात करें कि ए और आर दोनों सही हैं लेकिन गलत व्याख्या कर रहा है, ठीक है, तो यह भी बिल्कुल नहीं है। देखिए गणित पढ़ने की लड़का हो या लड़की हो, यह जरूरी नहीं है कि वह लड़का है या लड़की है। जैसा एक्सरसाइज किया जाता है, जैसा पढ़ाने वाला टीचर हो, समय हो, उसके हिसाब से किसी में भी वो लड़की हो या लड़का दोनों ही इंटेलिजेंस हो सकते हैं, तो बी ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। सी क्या बोल रहा है, ए सही है और आर गलत है, तो यह भी बिल्कुल गलत है। तो एक ही चीज़ बचता है आपका ऑप्शन नंबर डी, ए और आर दोनों ही यहाँ पे क्या हो जाएंगे आपके गलत हो जाएंगे। चलिए इसी के साथ अगला क्वेश्चन देखें तो क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने आ जाता है। आप देखेंगे क्या क्वेश्चन नंबर टू, हम्म, कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस पर जोर देती है? इन चार पॉइंट्स में से किस पर ज़्यादा जोर देती है वह आपको बताना है। सबसे पहला पाठ्य चर्चा का लचीलापन, बहुत अच्छी बात है, फ्लेक्सिबिलिटी की बात की है, ठीक है। सेकेंड है पाठ्य चर्चा का मानकीकरण, स्टेट हाँ स्टैंडर्डाइजेशन, ठीक है। तो मानकीकरण बिल्कुल भी नहीं बोलता कि जहाँ पे भी स्टैंडर्ड की बात हो जाए वही वह ऑप्शन गलत हो जाता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। सी है पाठ्य पुस्तकों का गैर संदर्भीकरण, ठीक है, गैर संदर्भीकरण, तो भाई जो भी पाठ्य पुस्तक है वो गैर संदर्भीकरण जैसे ही होगा यह गलत हो जाएगा ऑप्शन। ये हम लोग डी देखेंगे पाठ्य पुस्तकों को रट कर याद करना, तो रट करने पे हमेशा मना किया है, तो एक ही ऑप्शन बचता है आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर थ्री, तो क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने आ जाता है। आप देखेंगे कि मूल्यांकन का केंद्र क्या होना चाहिए, मूल्यांकन का केंद्र क्या होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए, अधिगमकर्ता क्या नहीं कर सकता इसका चित्रण हो। दूसरा, कक्षा के दूसरे बच्चों की तुलना में अधिगमकर्ता के प्रदर्शन का स्पष्टीकरण करना, ठीक है। तीसरा, मानक वर्ग में बच्चों की लेबलिंग करना। और चौथा, अधिगमकर्ता क्या और कैसे सीख रहा है इसका वर्णन करना। क्वेश्चन नंबर थ्री। तो आप देखेंगे, चलिए एक एक पहले ऑप्शन हम लोग कट करते हैं। ऑप्शन नंबर ए की बात करें कि अधिगमकर्ता क्या नहीं कर सकता इसका चित्रण। मूल्यांकन का मतलब यह नहीं कि बच्चा क्या नहीं कर सकता उसका आप चित्रण कर दो, यह गलत ऑप्शन हो जाएगा। बी है कि कक्षा के दूसरे बच्चों की तुलना, ये जैसे ही तुलना की बात आ गई, तुलना पे तुलना नकारात्मक होता है, यह गलत हो जाएगा। मानक वर्ग में बच्चों की लेबलिंग करना, उच्च वर्ग में बच्चों को चिन्हांकित करना या लेबल करना, यह भी गलत बात है। केवल एक ही ऑप्शन बचता है, वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या सीख रहा है क्या नहीं सीख पा रहा है उसकी जानकारी के लिए हम मूल्यांकन करते हैं कि बच्चे कितने क्वेश्चन बना पा रहे हैं या क्या सीख पा रहे हैं क्या नहीं सीख पा रहे हैं। यही क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने आ जाता है। आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक सामाजिक रचनावादी कक्षा कक्ष जिसमें बच्चों की व्यक्तिगत जरूरतों का ध्यान रखा जाता है की व्याख्या करता है। तो यहाँ पे देखो क्या बात बोला जाए, सामाजिक रचनावादी कक्षा कक्ष में, ठीक है, व्यक्तिगत, हाँ, बच्चों की व्यक्तिगत जरूरतों का ध्यान रखा जाता है। तो आप यहाँ पे देख पाएंगे ऑप्शन ए है बैठने की तय व्यवस्था, किसी भी बैठ बच्चों के बैठने की एक फिक्स अरेंजमेंट हो जाए तो बिल्कुल गलत बात है, सही नहीं कि बच्चा आएगा यहीं पे बैठेगा, यहीं इसके अलावा दूसरी जगह नहीं बैठेगा। दूसरा, शिक्षकों का केवल निर्देश देना व बच्चों से पूर्व आज्ञा पालन की अपेक्षा करना, कि बच्चों को केवल आप निर्देश दो और बच्चे आज्ञा पालन करते रहें, यह भी गलत है, ठीक है। यहाँ आप देखेंगे बच्चों द्वारा तथ्यों का स्मरण करना, यहाँ पे देखो मेमोराइजेशन, स्मरण करना, रटने की बात हो गई, यह भी गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन एक ही बचता है डी, बच्चों का आपस में चर्चा करते हुए समूह में कार्य करना, इस पर दिया जाता है सामाजिक। समाज में यदि जीना है हमें तो समाज में एक से ज़्यादा लोग होते हैं। आप यहाँ पे देखो यहाँ समूह की बात हो रही है तो एक से ज़्यादा लोग हो गए, तो यही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें तो क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने आ जाता है। आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव, कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न कक्षा में समालोचनात्मक सोच को बढ़ावा देने का सही उदाहरण है? कैसा समालोचनात्मक सोच को बढ़ावा देने का सही उदाहरण है, यह आपको बताना है। ठीक है, तो देखो कि यहाँ पे करना क्या है, बच्चे को सोचना है, सोचने की यूज करने हैं उसको। ठीक है, अप्रोप्रिएट यहाँ पे आप देखेंगे कि क्रिटिकल थिंकिंग करना है, बच्चे को सोचना है। तो 325 और 486 को जमा करो, जमा करो अर्थात यहाँ पे आपका करना है जोड़ करना है, ऐड करना है। तो जोड़ने में किसी भी सोच की यूज नहीं हो रही तो यह गलत ऑप्शन हो जाएगा। सेकंड, बाल विवाह प्रतिबंध अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो यह केवल याद करने वाली चीज़ है कि किस वर्ष हुआ, सोच की यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है। श्वसन को परिभाषित कीजिए, तो श्वसन प्रक्रिया को परिभाषित करने के लिए किसी भी सोच की जरूरत नहीं होती। जबकि यहाँ पर देखेंगे ऑप्शन नंबर डी सही होगा कि अपने शहर में प्रदूषण के विभिन्न कारणों का विश्लेषण और प्रदूषण करने के विभिन्न उपाय सोचिए। ठीक है, प्रदूषण को कम करने की यहाँ बात किया जाता है, तो यहाँ पे सोचने की बात हो रही थी, ये सही ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों इसी के साथ हम अगले क्वेश्चन पर बढ़ें। इससे पहले यदि दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर दीजिए, एक वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए, साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि बाकी लोग भी practice set लगा सकें। दोस्तों आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा। जैसे आपके सब्सक्राइब और लाइक मिलेगा मैं आपके लिए और भी अधिक कंटेंट, अच्छे कंटेंट लेकर के आ पाऊँगा। चलिए दोस्तों इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने आता है, आप यहाँ क्वेश्चन नंबर सिक्स देख पाएंगे। क्या है क्वेश्चन नंबर सिक्स? कि निम्न में से कौन सा विद्यालयों में समावेशन की समावेशन की संस्कृति को दर्शाता है? हाँ, समावेशन की संस्कृति यहाँ पे आपको बताना है, इंक्लूशन। ठीक है, तो इसके बारे में आपको बताना है। देखो यहीं पर हम लोग बात करें कि विद्यार्थियों के, ऑप्शन नंबर ए की बात करें कि विद्यार्थियों की जरूरतों को पूरा करने के लिए विभेदी आकलन को बढ़ावा दिया जाए, सही बात है। अगला ऑप्शन देख लेते हैं, विभिन्नता और विविध परिप्रेक्ष्यों को हतोत्साहित करना, डिस्करेज करना, हतोत्साहित करना बिल्कुल गलत हो जाता है। विद्यालय में कुछ विद्यार्थी ही अभिभावित और समाहित महसूस करते हैं, कुछ विद्यार्थी की जहां ही बात आ जाएगी कुछ विद्यार्थियों के लिए बाकी को नेगलेक्ट करना है, तो यह भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। डी की बात करें कि विद्यार्थियों को उनकी योग्यताओं के आधार पर स्थायी समूह में बांटना, तो यह भी गलत हो जाएगा। एक ही ऑप्शन बचेगा, ऑप्शन नंबर ए। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने आ जाता है। आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है। हाँ, कि सांस्कृतिक रूप से विविध विद्यार्थियों वाली कक्षा में एक शिक्षक को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए। यहाँ पे पूछ रहा है कि विविध संस्कृति मतलब एक से अधिक संस्कृति वाले बच्चे अगर किसी कक्षा में हैं तो शिक्षक को किससे बचना चाहिए। बचना चाहिए मतलब नकारात्मक वाला क्वेश्चन है कि क्या नहीं करना चाहिए, यह पूछा जा रहा है आपसे। ठीक है, आप देखेंगे यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये है कि चर्चा में विविध संस्कृतियों के उदाहरण लाना, तो बिल्कुल एक से अधिक संस्कृति का आप उदाहरण ला रहे हैं, अच्छी बात है, ये गलत बात नहीं है, इससे नहीं बचना है। दूसरा है प्रभावी संस्कृति के लिए उपयुक्त पाठ्यक्रम और शिक्षण शैली विकसित करना। केवल यहाँ पे बोल रहा है कि जो प्रभावी संस्कृति उसके बारे में बात करना, तो यह बात तो गलत है। अगला देखते हैं, विद्यार्थियों को अपने संस्कृति की अनूठी विशेषताओं को साझा करने के लिए प्रोत्साहित करना। बिल्कुल बच्चों को आप प्रोत्साहित कर सकते हैं कि अपने अपनी संस्कृति के बारे में बताएं, इससे क्या होगा, बच्चों में जिज्ञासा बढ़ेगी, एक से अधिक संस्कृति को जानने के लिए उनके उत्साह उत्साह बनेगा, है ना। डी है, विद्यार्थियों के बीच समान और स्वीकृत की संस्कृति को बढ़ावा देना। समानता की बात करना बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन गलत है, ऑप्शन नंबर बी, और जो नहीं करना वही पूछा, इसलिए आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए इसी के साथ क्वेश्चन नंबर हम लोग एट की बात करें तो क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने आ जाता है। आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर एट क्या है कि निम्नलिखित में से किससे विद्यार्थी की अक्षरों और शब्दों को पढ़ने की, पढ़ने, उसकी व्याख्या करने और उनसे समझने की क्षमता सीधे प्रभावित होती है। तो केवल ये आप देखेंगे डिसलेक्सिया से है, इस पे एक आमिर खान की मूवी भी बनी हुई है, तारे ज़मीं पे, आप उसे देख पाएंगे, ठीक है, कि बच्चा वहाँ पे क्या होता है, सिक्स नाइन को नहीं पहचान पाता, कभी सिक्स को नाइन बोल देगा, कभी नाइन को सिक्स बोल देगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे आप देखेंगे डॉग गॉड, तो इस टाइप से मिस्टेक होता है उससे, जैसे डॉग लिखा हो तो वो पढ़ लेगा, गॉड पढ़ लेगा, इस प्रकार से सेम सेम चीज़ों पे वो कंफ्यूज हो जाता है, नहीं समझ पाता है, ठीक है। तो डिसलेक्सिया हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें, क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने आ जाता है, आप यहाँ पे देख पाएंगे क्वेश्चन नंबर नाइन है। हम्म, क्या पूछा है कि गतिक दिव्यांगता वाले विद्यार्थियों का सफल समावेशन सुनिश्चित करने के लिए निम्न में से किससे बचना चाहिए। फिर से बचने की बात हो रही है, मतलब नकारात्मक पूछ रहा है क्या नहीं करना चाहिए। दिव्यांगता विद्यार्थी, ऐसे विद्यार्थी जो दिव्यांग हैं, डिसेबिलिटी से हैं, ठीक है, उनके लिए हमें क्या नहीं करना चाहिए। ऑप्शन ए है ऊपरी मंजिल पर कक्षाओं का पुस्तकालय और प्रयोगशाला का आवंटन। अगर बच्चे विकलांग हैं तो आप ऊपरी मंजिल पे ये चीज़ें करेंगे तो थोड़ा गलत है, यह तो थोड़ा सा गलत है, है ना। देखते हैं अगला ऑप्शन, विद्यालय के सभी क्षेत्रों को रैंप और लिफ्टों से समतल करना, बिल्कुल सही है। यदि विकलांग बच्चे हैं, सीढ़ी और रैंप ये सारी चीज़ें लिफ्ट अगर समतल हो जाएंगे तो उनको चलने में थोड़ा आसान होगा, सही होगा, तो ये सही है। ऑप्शन नंबर सी, विद्यार्थियों की आवश्यकताओं के अनुसार अनुकूल करना, बिल्कुल उनकी इंक्लूसिव एजुकेशन में यही चीज़ें बोला जाता है कि उनकी आवश्यकताओं के आधार पर हमको पढ़ाना है, ये सही है। डी है बैठने की व्यवस्था में उचित समावेशन, बिल्कुल यदि विकलांग बच्चे हैं तो उनके बैठने की व्यवस्था करनी पड़ेगी, तो ये तीनों ही सही है, केवल ऑप्शन नंबर ए गलत है और गलत ही पूछा इसलिए आंसर हो जाएगा आपका option number A. Question number ten की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है, हाँ, कि निम्नलिखित में से कौन से सृजनात्मक विद्यार्थियों की पहचान संबंधी विशेषता नहीं है। सृजनात्मक विद्यार्थियों की पहचान संबंधी पूछा जा रहा है यहाँ पे, है ना। आप देखेंगे क्या है ऑप्शन नंबर ए, कि उच्च क्रम समस्या समाधान, हाई ऑर्डर प्रॉब्लम सॉल्विंग, यदि बच्चा क्या है, सृजनात्मक है, ठीक है, यहाँ पे पूछा जा रहा है कौन सी सृजनात्मक विद्यार्थी की पहचान नहीं है, सृजनात्मक है, अच्छा है, तो वह क्या करेगी, उच्च क्रम का समस्या सॉल्व करेगा, बिल्कुल करेगा। ऑप्शन नंबर सी की बात करें, नवाचार प्रयोग, नए नए प्रयोग करना, बिल्कुल करेगा। तीसरा, जिज्ञासा की प्रबलता होगी उसमें, वो बहुत ज़्यादा जिज्ञासा होगा जानने के लिए एक से एक, तो तीनों तो सही है, तो एक ही बचता है आपका अभिसारी सोच। या दूसरी बात आप यह भी देख सकते हैं कि जैसे डाइवर्जेंट थिंकिंग और कन्वर्जेंट थिंकिंग, दो प्रकार की थिंकिंग होती है। तो डाइवर्जेंट थिंकिंग जो होता है वह होता है आपका क्रिएटिव से संबंधित, ये जो सृजनात्मक पूछा है ना वो डाइवर्जेंट थिंकिंग से होता है, जबकि कन्वर्जेंट थिंकिंग से इंटेलिजेंस होता है। तो यहाँ पे यह अलग चीज़ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसी के साथ हम लोग क्वेश्चन नंबर आगे बढ़े दोस्तों। साथ ही आप यहाँ पे यदि इस प्रैक्टिस सेट का पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम से लोड कर पाएंगे और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही यदि किसी क्वेश्चन में आपको किसी तरीके का डाउट होता है कि सर यह क्वेश्चन मुझे समझ में नहीं आया, आप किस तरीके से समझाएं, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उसका आंसर जो है वह डिस्क्रिप्शन के साथ लिख करके आपको वहाँ पे भी दिया जाएगा, आप वहाँ से भी अपना मैच कर पाएंगे। चलिए तो हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात कर रहे हैं कि किसी विशेष विषय वस्तु को लंबे समय तक स्मरण रखने को सुसाध्य करने हेतु एक शिक्षक को निम्नलिखित में से किस रणनीति से बचना चाहिए। फिर से वही बचने की बात हो रही है, मतलब नकारात्मक क्वेश्चन पूछ रहा है। इस चीज़ को आपको हमेशा ध्यान रखना है कि नहीं दिया हो या फिर बचना दिया हो तो एक खास चीज़ थोड़ा सा क्वेश्चन हो जाता है आपका, देखेंगे है ना कि स्मृति सहायक विधियां लागू करना। देखो यहाँ पे निमोनिक्स की बात हो रही है, तो निमोनिक्स क्या होते हैं आप देखेंगे, स्मृति सहायक विधियां यह जो है जैसे कि आप कोई चीज़ें याद करें तो उनके लिए एक ट्रिक्स बनाते हैं कि दिमाग में आप ध्यान रखें उसके लिए ट्रिक बनाते हैं, तो स्मृति सहायक ये विधियां होती हैं, निमोनिक्स होती हैं, तो बिल्कुल सही है। क्या चीज़ के लिए पूछा, विषय वस्तु को लंबे समय तक स्मरण रखने के लिए, तो यह करना तो अच्छी बात है। बी है संगठनात्मक चार्ट बनाना, आप चार्ट पेपर बना के अगर पढ़ रहे हो तो यह भी अच्छी बात है। सी है असंबद्ध शब्द प्रस्तुत करना, यह थोड़ा गलत लग रहा है। डी देखते हैं मानसिक चित्र का उपयोग करना, तो मानसिक चित्र का उपयोग करना भी सही है, तो एक ही ऑप्शन गलत है, ऑप्शन सी, इसलिए आंसर इसका हो जाएगा क्या, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपके सामने आ जाते हैं। आप देखेंगे कि जब सीखी जाने वाली सामग्री खाली स्थान हो तो विद्यार्थी बेहतर सीखते हैं। तो सीखे जाने वाली सामग्री क्या होगा तो बच्चे ज़्यादा सीखेंगे। ऑप्शन है जटिल और व्यापक, यदि वह जटिल होगा तो बच्चे बिल्कुल भी नहीं सीख पाएंगे, गलत बात है।
मौजूदा ज्ञान से जुड़ी हुई हो, अच्छी बात है, सही है। देखते हैं अगला ऑप्शन। व्यवस्थित, अव्यवस्थित और असंगठित हो, यह भी गलत बात है। उनके सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ से भिन्न हो, उनके सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ में हो तो यह अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पे बोला जा रहा है कि भिन्न हो तो यह भी गलत बात है। तो एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए सिक्स क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने आप देखेंगे हम्म, कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक शैक्षणिक उपलब्धियों में विद्यार्थियों की विफलता में योगदान देता है। उसके विफलता, देखिए शैक्षणिक उपलब्धि में विफलता में योगदान देने वाली क्या चीज़ है? अनुभवात्मक शिक्षा, मतलब यहाँ पे एक्सपेरिमेंटल लर्निंग, बच्चा एक्सपेरिमेंट कर करके सीख रहा है तो ये बहुत अच्छी बात है। दूसरा है गैर प्रासंगिक पाठ्यक्रम, ठीक है, बी ऑप्शन क्या है, गैर प्रासंगिक, ये थोड़ा सा गलत लग रहा है। चलिए ऑप्शन सी देखते हैं। समावेशी प्रदर्शन, समावेशी इंक्लूसिव की बात हो रही है, मतलब बच्चा एक से ज़्यादा प्रकार का पाठ्यक्रम पढ़ेगा तो उसके लिए अच्छी बात है, बिल्कुल सही है। यही ऑप्शन नंबर डी की बात करें कि विद्यार्थी केंद्रित शिक्षा शास्त्र, यहाँ पे है चाइल्ड सेंटर्ड टीचिंग की बात, ये बहुत अच्छा उनके फेवर में होता है, तो एक ही ऑप्शन गलत है यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी, यही इसका आंसर हो जाएगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या बोल रहा है कि राष्ट्र राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 के अनुसार क्या यहाँ पे सही है वह आपको बताना है। ऑप्शन ए, बच्चे शिक्षक द्वारा दी गई सामग्री के निष्क्रिय प्राप्तकर्ता होते हैं, यह गलत बात है। जो भी टीचर देता है उसका निष्क्रिय प्राप्तकर्ता नहीं होते हैं, उसका सक्रिय प्राप्तकर्ता होते हैं। ऑप्शन बी की बात करें तो बच्चों में अधिगम को विनियमित करने की क्षमता नहीं होती, बच्चों को यहाँ पे निगेटिव ले लिया, नहीं मान लिया, यह गलत बात है। बच्चे रटने के माध्यम से सर्वश्रेष्ठ सीखते हैं, रटने पे हमेशा यह विरोध किया है। ऑप्शन डी उसके सक्रिय भूमिका निभाते हैं, तो यह सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आपके सामने आ जाता है, आप देखेंगे। हम्म एक संप्रत्यय को पढ़ाने के लिए एक शिक्षक को निम्नलिखित में से किसके प्रयोग से बचना चाहिए? एक मान लो संप्रत्यय आपको दिया गया, समरी दिया गया, उसको पढ़ाना है बच्चों को, तो किस चीज से आपको बचना है, नेगेटिव से क्या नहीं करना वही पूछा गया है। उस संप्रत्यय से संबंधित उदाहरण देना बिल्कुल सही बात है, आप उससे रिलेटेड उदाहरण दे सकते हो, ये अच्छी बात है। दूसरा, उस संप्रत्यय के लिए असतत उदाहरण देना, असतत थोड़ा सा नेगेटिव लेकिन पूरी तरीके से नेगेटिव नहीं है, सी ऑप्शन देखते हैं। संप्रत्यय संबंधित गैर उदाहरण देना, ये पूरी तरीके से नेगेटिव है कि जो टॉपिक आप पढ़ा रहे हो उससे अलग आप एग्जाम्पल देंगे तो यह तो गलत बात है, तो ऑप्शन नंबर बी भी सही हो जाएगा यहाँ पे। अब ऑप्शन नंबर डी, उसकी संस्कृति से प्रचलित अद्यत रूप, उसकी संस्कृति से संबंधित चीज आप बढ़ाएंगे तो यह भी अच्छी बात है, तो केवल एक ही गलत है ऑप्शन नंबर सी, और यही इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करें, हाँ तो है स्वयं के ज्ञाता होने का ज्ञान जागरूकता क्या दर्शाती है? तो स्वयं के बारे में जानने की चीजें को हम बोलते हैं मेटा कॉग्निशन की बात करते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मेटा कॉग्निशन। इसी के साथ हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपके सामने आ जाता है, आप देखेंगे कि कठिनाई की पहचान लक्ष्य निर्धारण, संभावित समाधान और परिणामों की खोज, तदनुसार कार्य करना और परिणामों का मूल्यांकन करना निम्न में से किस प्रक्रिया में शामिल महत्वपूर्ण चरण है? तो किसमें यह चरण शामिल है कि आप पहले कठिनाई की पहचान करो, फिर लक्ष्य निर्धारण करो, फिर संभावित समाधान लो, फिर परिणाम तक पहुंचो। ठीक है, तो यह सीधे से आप देखोगे कि यदि कोई भी समस्या हो तो पहले हम समस्या को सॉल्व करने के लिए, प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए चीज़ें करते हैं कि पहले समस्या को आपको पहचानना है, फिर लक्ष्य का निर्धारण करना है कि क्या करना है मुझे, फिर समाधान खोजना है, फिर फाइनल परिणाम तक आप पहुंचेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें तो यहाँ पे भी क्वेश्चन आपका अभिकथन और तर्क वाला है। देखिए यहाँ पे अभिकथन ये क्या बोला गया है कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में भ्रांतियों की खोज और चर्चा करना सार्थक होता है। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में भ्रांतियां जो है उनकी खोज करनी चाहिए और उन पर चर्चा करना चाहिए, सार्थक है। उसका तर्क क्या दिया कि तर्क क्या है उसका, है ना। आप देखेंगे तर्क कि यह विद्यार्थियों को उन भ्रांतियों के बारे में सोचने का अवसर देता है और जांच का नेतृत्व देता है। तो बिल्कुल सही बात है, दोनों सही बात। यदि भ्रांतियां होगा तो बच्चे उसके बारे में थिंकिंग करेंगे, सोचेंगे, खोजेंगे, तो दोनों सही, ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर एटीन की, नाइनटीन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने आप देखेंगे कि खाली स्थान विद्यार्थियों को बोरियत महसूस होने की संभावना है। क्या करोगे आप कि बच्चे बोरियत महसूस करेंगे, यह आपको यहाँ पे बताना है। देखो, गतिविधि को महत्व न देना यह तो गलत बात है, ठीक है। गतिविधि को महत्व दिए जाने पर यह सही बात है, उन्हें सफलता मिलने पर सही बात है, उनकी सफलता की उपेक्षा होने पर सही बात है। तो होने से यहाँ पे बोरियत की बात हो रही है, नेगेटिव की बात हो रही थी। आप देखो, आप गतिविधि नहीं कराओगे तो बच्चे बोरियत महसूस करेंगे, तो ऑप्शन ए ही इसका करेक्ट आंसर होगा। इसी के साथ हम लोग देखें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात करें तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके सामने आ जाता है। आप देखेंगे हाँ कि निम्नलिखित में से कौन सा तरीका प्रतिपुष्टि को प्रेरक के रूप में उपयोग करने का अनुचित तरीका है। प्रतिपुष्टि को प्रेरक के रूप में प्रयोग करना अनुचित तरीका है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखना है, प्रतिपुष्टि की बात हो रही है, फीडबैक की बात हो रहा है, जो मोटिवेशन के रूप में गलत तरीका है उसके बारे में पूछा जा रहा है। देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या होगा हम बताते हैं इसमें। हाँ, कि विद्यार्थी की क्षमता पर केंद्रित प्रतिपुष्टि देना, विद्यार्थी की क्षमता पर केंद्रित प्रतिपुष्टि देना थोड़ा नेगेटिव है। देखते हैं अगला, गतिविधि की प्रक्रिया पर केंद्रित प्रतिपुष्टि देना, कि वहाँ क्या गतिविधि हो रही हो उस पर केंद्रित प्रतिपुष्टि देना सही बात है। विद्यार्थी के काम से संबंधित वर्णनात्मक शैली में प्रतिपुष्टि देना कि बच्चा अच्छा कर रहा है, बुरा कर रहा है, क्या कर रहा है, कितना सीखा है ना, उसके कार्य के आधार पर करना, ये भी अच्छी बात है।
और लास्ट में हम रिजल्ट देते ही हैं, वर्ष के अंत में रिजल्ट, उसमें यही पता चलता है कि बच्चे का परिणाम कैसा रहा, ठीक है। अन्य विद्यार्थी के साथ तुलना कर किए बिना प्रतिपुष्टि देना, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तुलना करना बोलता तो गलत हो जाता, लेकिन तुलना किए बिना प्रतिपुष्टि दे रहा है, फीडबैक दे रहा है, तो ये अच्छी बात है। तो इसमें गलत एक ही है कि विद्यार्थी की क्षमता पर प्रतिपुष्टि देना। विद्यार्थी की क्षमता आप कैसे आकलन कर सकते हो, कैसे बोल सकते हो कि उसकी क्षमता नहीं या गलत है, तो यह प्रतिपुष्टि देना गलत है, इसलिए इसका सही आंसर यही होगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों इसी के साथ आज का हमारा प्रैक्टिस सेट कंप्लीट होता है। यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से सब्सक्राइब कर लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपने कितने क्वेश्चन सॉल्व किए। चलिए इसी के साथ थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।